दोस्तों, आप सबका हार्दिक स्वागत है। मैं आपका मित्र अनुराग और आइए बात करते हैं रिप्रोडक्शन को लेके। जब भी बेबी प्लानिंग की बात होती है तो मोस्टली इसका मतलब ये होता है कि जो दोनों पार्टनर्स हैं वो अनप्रोटेक्टेड सेक्स करना शुरू कर देते हैं ताकि जो बेबी प्रोडक्शन है वो सारा प्रोसेस शुरू हो सके। लेकिन जो सही मायने में बेबी प्लानिंग का मतलब होता है वो ये है कि दोनों के दोनों पार्टनर्स पहले अपनी बॉडीज को तैयार करें बेबी करने के लिए। तो I would say कम से कम छह आठ महीने लीजिए, अपनी बॉडी को प्रिपेयर कीजिए, हेल्दी कीजिए, उसके बाद आप बेबी प्लानिंग शुरू कीजिए, क्योंकि ए the chances of conception और प्रेगनेंसी जो है वो बढ़ जाएंगे। बी सिर्फ बच्चा होना एक बात नहीं होती, एक हेल्दी बच्चा होना भी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज होती है। तो ये दोनों के दोनों पैरामीटर जो है आपके दिमाग में होने चाहिए। तो आज हम शुरू करेंगे या आज हम बात करेंगे, सबसे एक बेसिक एलिमेंट है, एक बड़ा ही वाइटल वेरिएबल है पूरे रिप्रोडक्शन प्रोसेस में, वो है स्पर्म। स्पर्म आज हम Male Fertility की सारी बात करेंगे स्पर्म को समझाने से। तो आज की वीडियो में आपको समझ आ जाएगा स्पर्म होता क्या है, ये प्रोड्यूस कैसे होता है, टाइम कितना लगता है और स्पर्म हेल्थ ऑप्टिमाइज क्यों की जाए, क्योंकि अगर वो ऑप्टिमाइज होगी तो जो रिप्रोडक्शन का प्रोसेस है मेल एंगल से वो आप पक्का कर सकते हैं। फीमेल रिप्रोडक्शन की बात हम कब कभी दूसरी टाइम करेंगे, लेकिन आज पूरा it's about Male Fertility। तो अभी आपकी अभी स्क्रीन पे एक डायग्राम आ रहा होगा, इस डायग्राम के थ्रू समझते हैं कि सारा प्रोडक्शन क्या होता है। देखिए, अगर आप इस पूरे में जो टेस्टिकल्स हैं अगर वो देख सकें तो टेस्टिकल्स के बाहर एक पार्ट होता है उसे एपिडर्मिस बोलते हैं। तो टेस्टिकल्स के अंदर एक कुछ ट्यूब्स होती हैं, इनको सेमिनिफेरस ट्यूब्स बोलते हैं। तो यहाँ पे जो स्पर्म प्रोडक्शन है वो शुरू होती है, मतलब बेसिक जर्म सेल से प्रॉपर मैच्योरेशन का पूरा प्रोसेस है वो शुरू यहीं पे होता है। तो एक बारी यहाँ पे प्रोसेस शुरू हो गया तो उसके बाद जो नेक्स्ट चीज होती है वो क्या होती है, स्पर्म का जो शेप होता है वो एक हेड होता है, टेल होता है। टेल क्या करता है, टेल को स्विम करने में हेल्प करता है। और जो सेमिनिफेरस ट्यूब्स होती हैं इनसे जो स्पर्म्स जाते हैं वो जाते हैं, एक जगह होती है उसे बोलते हैं एपिडाइडमिस। अब जो ये जगह होती है एक टाइप का हॉलो स्ट्रक्चर होता है और यहाँ पे स्पर्म्स की मैच्योरेशन होती है। और मोस्टली जो स्पर्म को मैच्योर होने में लगते हैं 64 डेज, मतलब कि एक, अ, बच्चा sperm to a mature sperm, मतलब एक प्रॉपर स्पर्म जो स्पर्म्स वाले काम कर सके वो तब तक स्टोरेज यहाँ पे होती है। तो फैक्ट्री हमारी जो है वो टेस्टिकल्स हैं, वहां पे प्रोडक्शन होगी और प्रोडक्शन होने के बाद जो नेक्स्ट स्टेप आता है वो एपिडाइडमिस आता है, यहाँ पे स्टोरेज होती है। अब आगे समझिए कि प्रोसेस क्या होता है। जैसे ही अगर कोई एक मेल सेक्सुअली अराउज होता है तो सेक्सुअल अराउजल के बाद जो यहाँ पे एपिडाइडमिस है, यहां से जो स्पर्म है वो ये वास डिफरेंस के थ्रू सेमिन, जो सेमिनिकल वेसल होता है वहां पे एक व्हाइट फ्लूइड निकलता है, जो प्रोस्टेट होता है वो कंट्रीब्यूट करता है और फाइनली यूरेथ्रा के थ्रू या जो हमारा पीनस होता है उसके थ्रू इजैकुलेशन होती है। तो ये प्रोसेस होता है सारा का सारा। अब इससे हमें क्या पता चलना चाहिए, देखिए अगर आप अपने हाथ को किसी को कभी कभी अगर फ्रैक्चर हुआ हो, इस टाइप की कोई चीज हुई हो, तो आपने देखा होगा जब फ्रैक्चर खुलता है तो हाथ की मोबिलिटी बहुत रिस्ट्रेंट हो जाती है। एक रीजन है जो हमारे टेस्टिकल्स हैं वो बॉडी के बाहर होते हैं, वो क्या होता है, वो ये होता है क्योंकि जो टेम्परेचर है इनका ऑलमोस्ट 2 डिग्री कम होता है, वो स्पर्म प्रोडक्शन के लिए आइडियल होता है। तो इसके लिए इस चीज का आपको थोड़ा ध्यान रखना चाहिए कि हमारा जो ये क्रॉच वाला एरिया होता है, ये अगर बहुत ज़्यादा टेम्परेचर है, खासकर जो लोग प्लांट्स में काम करते हैं जहाँ पे बहुत हीट एक्सपोज होते हैं, उनको थोड़ा ध्यान रखना चाहिए। और एक और चीज़ जो हम कर सकते हैं, तभी मैंने स्ट्रक्चर की बात की थी और पहले हमने फ्रैक्चर की बात की थी। सूर्य नमस्कार एक ऐसी सिंपल सी एक्सरसाइज है जो अगर रेगुलर की जाए तो ब्लड फ्लो इस पूरे एरिया में बहुत अच्छा रहता है। और एक बात याद रहे, जो ब्लड है, ब्लड का काम होता है न्यूट्रिशन और ऑक्सीजन पहुंचाना किसी भी ऑर्गन तक। अगर वो नहीं पहुंचेगा तो प्रॉपर फंक्शनिंग नहीं होगी। तो ये एक मोटा मोटा पार्ट यहाँ। अब एक क्वेश्चन मुझे पता है, ये काफी सारे जो हमारे मेल बंधु जो मास्टरबेट बहुत करते हैं उनके दिमाग में चीज जरूर रहती है कि अगर हम रेगुलर मास्टरबेट करते हैं तो क्या होता है। देखिए, जैसे हमने बात की, स्पर्म प्रोड्यूस होता है, स्टोर होता है, उसके बाद उसको बुलाया जाता है कॉल इनटू एक्शन। अगर हम काफी टाइम तक मास्टरबेट नहीं करते या एब्सटेन करते हैं तो इसलिए अगर तो क्या होता है, हमारी स्पर्म की कॉन्सेंट्रेशन होती है वो बढ़ती जाती है, क्योंकि जो हमारी स्टोरेज है वो बढ़ती जा रही है और हर रोज हम बहुत सारे स्पर्म प्रोड्यूस करते हैं, लेकिन अगर उसी स्पीड से निकलते जाएंगे, I am not saying कि आपको स्पर्म्स की कमी हो जाएगी इस टाइप की कोई चीज, लेकिन स्पर्म की क्वालिटी सफर करती है। इसलिए बहुत सारे जो fertility एक्सपर्ट डॉक्टर्स होते हैं, अगर कभी आ, किसी को सीमन देना भी होता है फॉर वैल्यूएशन, तो उसके लिए कुछ टाइम के लिए एब्सटेन करने को बोलते हैं, उसका रीजन यही होता है। तो जैसे हमने बात की थी कि जब से जब टेस्टिकल से स्पर्म शुरू होता है और टोटल स्पर्म बनता है, उसमें टोटल 64 डेज लगते हैं, तो इस पूरे साइकिल में you can produce up to 8 billion sperm cells, जो कि सुनने में बहुत सारे लगते हैं, लेकिन एक मिलीलीटर जो जो सीमन होता है उसमें 20 टू 300 मिलियन के बीच में स्पर्म्स होते हैं। तो अब ये तो बात होगी मोटा मोटी कि स्पर्म की प्रोडक्शन कैसे होती है, लेकिन वो उतनी, चलो ये चीज हमें पता होनी चाहिए, लेकिन जो उससे इंपॉर्टेंट चीज है वो क्या है, वो ये है कि हम अपने स्पर्म्स को हेल्दी कैसे रखें। पहले इस चीज को जानने से पहले मैं स्टडी यहाँ पे लिंक कर रहा हूँ, हर कोई जरूर पढ़ना। इसमें क्या था कि जैसे अगर मान के चलिए आपने अपने स्पर्म का स्पर्म का एनालिसिस कराया, सॉरी अपने सीमन का एनालिसिस कराया और उसमें आया लो sperm count. तो ये sperm count वाली चीज है ना, पहले देखो जब भी हम बात करते हैं स्पर्म्स की तो आपके आपका स्पर्म का पीएच, उसकी उसकी मॉर्फोलॉजी मतलब कि स्ट्रक्चर कैसा है, उसके बाद कॉन्सेंट्रेशन क्या है, तो बहुत सारे ऐसे वेरिएबल्स होते हैं जो कि डिटरमाइन करते हैं कि जो आपके सीमन में स्पर्म्स हैं कि आप बाप बन सकते हैं कि नहीं बन सकते। लेकिन ये इतना ज्यादा डिबेटेबल टॉपिक है, उसका रीजन क्या है, क्योंकि जो मैक्सिमम हमारे पैरामीटर्स बने हैं इन सब चीजों के, जो भी कभी आप सीमन टेस्ट कराते हैं, तो उनमें जरूरी नहीं है कि अगर उन्होंने आपको डिक्लेयर कर दिया कि आप बाप नहीं बन सकते या इस टाइप की चीज वो सच हो, क्योंकि बहुत सारे पैरामीटर्स बने कहाँ थे, जो सैंपल साइज लिए थे या जिन लोगों के ये स्पर्म की क्वालिटीज देखे पैरामीटर्स बनाए गए थे, वो मोस्टली सारे के सारे हेल्दी लोग थे, इन the sense कि सारे सारे फर्टाइल थे। तो कभी भी इनफर्टाइल लोगों को प्रॉपर डेटा उनका नहीं लिया गया या उस हिसाब से प्रॉपर ये वैल्यूज नहीं ली गई। तो मॉरल ऑफ the story ये है, जस्ट because अगर आपने एक सीमन एनालिसिस कराया और उसमें आपका लो sperm count आया, इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि आप बाप नहीं बन सकते। तो I highly recommend कि आप स्टडी को जरूर पढ़ें, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक डाल दूंगा इसका। इसमें बहुत डिटेल में बताया बहुत सारी चीजें जो अगर आप बाप बनने जा रहे हैं या अगर आपका लो sperm count है तो क्या क्या दिक्कतें हो सकती है। लेकिन अब मेन मुद्दा, मेन बात कि अपना हम जो sperm count है वो ठीक कैसे रखें। देखो बहुत सिंपल है। बॉडी को हेल्दी रखना ऐसा नहीं है कि अलग अलग पार्ट के लिए अलग अलग चीजें करनी पड़ेंगी। ओवरऑल पूरी बॉडी को हेल्दी रखने में सेम ही चीज आएगी। सबसे पहले अगर मैं सप्लीमेंटेशन की बात करूंगी, बहुत सारे लोग सप्लीमेंटेशन में इंटरेस्टेड होते हैं, तो हमारे पास जो सप्लीमेंटेशन है तो उसकी अगर हम बात करें तो omega three fatty acid, CoQ enzyme, selenium हो गया, जिंक हो गया, फोलिक एसिड हो गया, विटामिन सी हो गया, विटामिन ई हो गया। तो अगर आप देखोगे तो मोस्टली जो सप्लीमेंटेशन है वो पता किस साइड है, वो है एंटी इन्फ्लेमेटरी सप्लीमेंटेशन। वो क्यों? मैं जब भी किसी क्लाइंट से काम करता हूं तो एक ब्लड टेस्ट में एक वेरिएबल जरूर चेक होता है, वो होता है सी रिएक्टिव प्रोटीन, सीआरपी। उसका मतलब होता है कि बॉडी में इन्फ्लेमेशन कितनी है, मतलब बॉडी में दिक्कतें कितनी है नटशेल में। एक I L six भी इसका होता है, लेकिन ई एस आर एक ज्यादा कॉमन पैरामीटर है सी रिएक्टिव प्रोटीन से। सी रिएक्टिव प्रोटीन कोविड में बहुत पॉपुलर हो गया था, लेकिन ई एस आर भी वही चीज बताता है कि बॉडी में इन्फ्लेमेशन कितनी है। अगर बॉडी में इन्फ्लेमेशन ज्यादा होगी तो स्पर्म की जो क्वालिटी होगी वो कॉम्प्रोमाइज होगी। तो अगर इसको ठीक करना तो क्या किया जाए? बहुत सिंपल है, कोई आपको फैंसी दवाइयां या फैंसी सप्लीमेंट्स नहीं चाहिए। सप्लीमेंट्स थोड़े यूज हो सकते हैं, लेकिन मोस्टली टारगेटेड डाइट। देखो, मैं हमेशा टारगेटेड डाइट वर्ड यूज करता हूं क्योंकि जब भी हम आ, बात करते हैं किसी से तो जैसे किसी हेल्थ प्रैक्टिशनर से या डॉक्टर से, कहते हैं आप हेल्दी डाइट लो, लेकिन healthy diet somebody is healthy in healthy diet somebody is sick, ये बहुत डिफरेंट है। इसलिए targeted diet is something that should be doing. That is number one. दूसरा पार्ट, ये सारा जो प्रोसेस होता है ना, जहां से जर्म सेल शुरू होता है, वो कब, वो कैसे होता है, मतलब हमारे कुछ हार्मोन्स होते हैं, जैसे फॉलिकुलर स्टिमुलेटिंग हार्मोन होता है, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन होता है, और टेस्टोस्टेरोन इनका शुरुआती मतलब स्टार्टिंग हार्मोन होता है। तो अगर हमारी हार्मोनल प्रोडक्शन कॉम्प्रोमाइज होगी तो हमारी जो फर्टिलाइजेशन कैपेसिटी है, बाप बनने की कैपेसिटी, वो डेफिनेटली कॉम्प्रोमाइज होगी। तो अगर आपके हार्मोन्स ठीक करने तो सबसे सही तरीका क्या है? देखिए, मैंने टेस्टोस्टेरोन पे बहुत डिटेल्स वीडियो बनाया, आप जरूर देखिए, लेकिन एक सिंपल सी चीज, दो सिंपल चीज जो सारे लोग फॉलो कर सकते हैं। पहला पार्ट क्या है, एक तो टाइमली सोना, अर्ली डिनर। अर्ली डिनर होगा, आप टाइमली सोएंगे, टाइमली सोएंगे, स्लीप क्वालिटी बेटर होगी, स्लीप क्वालिटी बेटर होगी, टेस्टोस्टेरोन ऑप्टिमाइज होगा। और सुबह उठेंगे, सन को देखिए for two to ten minutes, उससे क्या होता है, सनलाइट आपकी आंखों में पड़ती है तो डोपामिन रेज होता है, डोपामिन रेज होगा, टेस्टोस्टेरोन रेज होगा। तो ओवरऑल आप अच्छे मूड में रहेंगे, बेटर फील करेंगे, तो टेस्टोस्टेरोन आपका कैसे अच्छा नहीं होगा। उसके बाद तीसरा पार्ट है, मैं एक और चीज बहुत देखता हूं कि जैसे जब अगर कोई प्रेग्नेंट है या प्रेग्नेंट होने वाले हैं तो जंक और प्रोसेस्ड फूड अगर कम से कम करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि अगेन बात सिर्फ प्रेगनेंसी की नहीं है, बात हेल्दी बेबी की भी है, तो उसमें भी ये चीज बहुत मैटर करती है। अब एक और बड़ी इंटरेस्टिंग स्टडी थी, अगर 2014 की स्टडी थी, जिसमें कहा गया था कि 4 से 8 मिलीग्राम्स ऑफ जो लाइकोफीन है अगर आप डेली लें तो ये आपके जो स्पर्म की क्वालिटी है बढ़िया करता है। लाइकोफीन कहाँ मिलता है? टोमेटोज में। अभी भी हमें बहुत सारे फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स के सारे मैकेनिज्म पता नहीं है, लेकिन अगर हमारी डाइट में बहुत सारे फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स हैं तो वो आपके रिप्रोडक्टिव हेल्थ के लिए ऑफकोर्स बहुत अच्छी चीज अच्छी चीज करते हैं। देखो, एक बड़ी सिंपल सी बात है, मेरा एक तरीका होता है जानने का कि किसी की हेल्थ कैसी है। मैं अगर खासकर मेरे मेल क्लाइंट्स होते हैं उनको पूछता हूँ कि उनकी इरेक्शन की स्ट्रेंथ कैसी है, और इसका प्रेमाइस ये होता है कि एक वीक बॉडी जो होती है उसका स्ट्रॉन्ग इरेक्शन नहीं हो सकता, एक सिक बॉडी है उसकी, उसका स्ट्रॉन्ग इरेक्शन नहीं हो सकता। जो इरेक्शन हेल्थ है, इरेक्शन स्ट्रेंथ है, वो बॉडी के बारे में बहुत कुछ बताती है। जो फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स हैं ये आपके गट के लिए भी बहुत अच्छी होती है, एक्सेप्ट इन सम केसेस जहां पे फाइबर नहीं पचता, जैसे सीबो कंडीशन होती है तो उनके लिए नहीं, लेकिन मोस्टली जो लोग हेल्दी हैं फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स अच्छे खासे खाइए, इन्फ्लेमेशन कम करेंगे, फाइबर अच्छा होता है। और ए- एक और बात, क्योंकि I talk about a lot on this on my channel, वो होती है कि आईबीएस के बारे में या पेट का कोई इशू होता है। अगर देखिए पेट के कोई इशू होंगे आपके टेस्ट लेवल डेफिनेटली ड्रॉप करेंगे, वो ड्रॉप करेंगे आपकी रिप्रोडक्टिव कैपेसिटी जो होगी डेफिनेटली कॉम्प्रोमाइज होगी। सब कुछ पेट से लिंक्ड है। इन केस अगर आपके पेट में कोई दिक्कत है please contact us, more than happy to help, we have so many success stories about it. लेकिन सब शुरुआत पेट से होती है, तो छोटी छोटी चीजें हैं, इनकी शुरुआत कहीं भी हो सकती है, लेकिन एंड रिजल्ट रिप्रोडक्शन में जरूर दिखेगा। तो अगर आप बिल्कुल हेल्दी रहेंगे, इन्फ्लेमेशन कम होगी, रिप्रोडक्शन कैपेसिटी अच्छी होगी, उल्टा होगा तो ये सब चीजें उल्टी होंगी। और एक और चीज before I end the video, और ये बात स्टार्टिंग थी कि हमारी जो जैसे टेस्टिकल्स है वो बॉडी के बाहर हैंग करते हैं, लेकिन आप बहुत टाइट कपड़े पहनते हैं for extended period of time, temperature raise करता है, स्पर्म प्रोडक्शन जो है वो टेम्परेचर सेंसिटिव होती है, तो उस चीज के लिए ध्यान रखेंगे टाइट कपड़े बहुत टाइम तक, खासकर जो लोअर बॉडी की बात कर रहा हूँ, बहुत टाइम तक ना पहने, that could cause problem sperm production. तो अब अगर आप देखो ये बहुत सिंपल है, it's not very difficult, except आपको कंडीशन हो तो बात अलग होती है, जैसे वेरिकोसील होती है या कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन है तो talk to your doctor about it. लेकिन मोस्टली अगर आपको कोई हार्ट का इशू है जहाँ ब्लड फ्लो कॉम्प्रोमाइज होता है, इन्फ्लेमेशन ज़्यादा हो गई है, वो आपकी रिप्रोडक्टिव कैपेसिटी को हिंडर करेगा करेगा। तो ओवरऑल हेल्दी रहिए। फिर मतलब वो जो बेबी प्लानिंग का सारा मतलब ही है कि अपनी बॉडी को हेल्दी कीजिए और फिर आप you know you can aim for a baby. तो best of luck to all the people who trying to have babies, लेकिन again just get yourself healthy first के बाद try. I hope this video is helpful. I see you next time. Till then, bye.